क्या पाकिस्तान टुकड़ों में बंटने वाला है? क्या पाकिस्तान से बलूचिस्तान का हिस्सा अलग होकर के एक नया राष्ट्र बन जाएगा? क्या सिंध उससे अलग हो सकता है? क्या पंजाब, जो पाकिस्तान का एक सबसे समृद्ध और राजनीतिक रूप से वर्चस्व वाला प्रांत है, वह अलग होकर के एक नया राष्ट्र बनने जा रहा है? यह बात जो है मैं नहीं कह रहा हूं, दरअसल यह बात भारत के तरफ से भी नहीं कहा गया है, यह बात कहा गया है पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान के द्वारा। और इमरान खान ने यह कहा है कि संभव है पाकिस्तान टुकड़ों में बंट सकता है। ठीक वैसा ही उन्होंने कहा है जिस तरह से आप और हम चर्चा करते हैं, पढ़ते जो हैं ढाका ट्रेजेडी के बारे में। ढाका ट्रेजेडी 1971 में जो हुआ था, यानी कि पूर्वी पाकिस्तान उस समय का बांग्लादेश कट करके पाकिस्तान से एक अलग नया राष्ट्र बन गया था। तो उस समय की जो संकट था, उस समय का जो सिचुएशन था पाकिस्तान में उपलब्ध हो गया था, ठीक वैसा ही सिचुएशन अभी हो रहा है। यानी कि राजनीतिक अस्थिरता भी है और इकोनॉमी पूरी तरह से पाकिस्तान की कोलैप्स कर गई है। तो जाहिर सी बात है जन असंतोष बढ़ेगा, यही बातें यहां पर इमरान खान कहने की कोशिश कर रहे हैं। नमस्कार, मैं मनीष भारती संस्कृति आईएएस प्लेटफॉर्म पर आप सभी साथियों का स्वागत करता हूं। अब इस मुद्दे को बहुत विस्तार से हम समझते हैं। जो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है हमारे लिए, जिस पर हमें गौर करना है, UPSC एस्पिरेंट होने के नाते आपको पूरी तरह से इस बात को अच्छे से समझ में आना चाहिए, वह है कि ढाका क्राइसिस क्या था। ठीक है, तो ढाका क्राइसिस को हम अच्छे से यहां समझेंगे। दूसरी बात देखिए, पाकिस्तान हमारा पड़ोसी देश है। पूर्व प्रधानमंत्री भारत के अटल बिहारी वाजपेयी साहब कहा करते थे कि आप मित्र और दुश्मन दोनों का चयन कर सकते हैं। मैं आपसे चाहूं मित्रता करना तो मैं करूंगा, अन्यथा मैं कहूंगा टाटा बाय बाय, मुझे आपसे बात नहीं करनी है। ठीक है, आप किसी से दुश्मनी भी आप नहीं करना चाहते हैं तो आप कह देंगे चलिए मैं हार मान लिया आपसे, आप जीत गए, मैं दुश्मनी नहीं करता आपसे। ठीक है, आप बब्बर शेर हैं। लेकिन क्या पड़ोसी का आप चयन कर सकते हैं? यही बात यहां पर पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने कहा था कि आप पड़ोसी का चयन नहीं कर सकते। भारत के पड़ोस में पाकिस्तान है तो है, वह रहेगा ही। आप पाकिस्तान को उठा करके लैटिन अमेरिका में नहीं जाके रख सकते। तो जाहिर सी बात है, चूंकि पाकिस्तान हमारे पड़ोस में है, ढाका क्राइसिस जब 1971 में आया था तब भी भारत को इन्वॉल्व होना पड़ा था उसमें, और भारतीय सेना इन्वॉल्व हुई। भारत पाकिस्तान के सेना के बीच मुठभेड़ हुआ और उसमें पाकिस्तान की करारी हार हुई। तकरीबन पंचानवे हजार से अधिक पाकिस्तानी सेना ने भारतीय सेना के सामने समर्पण कर दिया। तो अब अगर फिर से यही स्थिति उत्पन्न हो जाए पाकिस्तान में, जो कि दिखने में लग रहा है, बलूचिस्तान में लगातार जो है वहां के लोग सड़कों पर आ रहे हैं। आप देख रहे हैं सीपैक परियोजना जो चीन के द्वारा बलूचिस्तान में चलाया जा रहा है, वहां पर चीन के जो इंजीनियर्स रहते हैं उस पर लगातार अटैक किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि आप यहां से निकलिए। पाकिस्तान में जो पाकिस्तान खुद टेररिस्ट को पाल रहा है, सदियों से, उन सभी आतंकवादियों पर हमला हो रहा है, टारगेट किलिंग है। और ये बात खुद पाकिस्तान के जो हैं सत्ता में बैठे हुए लोग वो खुद कह रहे हैं, आरोप भारत पे लगा रहे हैं, लेकिन इसकी पुष्टि नहीं हुई है। कुल मिलाकर की स्थिति जो है पाकिस्तान की वो पूरी तरह से चरमरा गई है। तो क्या भारत इससे अछूता रह जाएगा? बिल्कुल नहीं रह जाएगा। भारत को फिर से इन्वॉल्व होना पड़ जाएगा यदि इस तरह की कोई भी कंडीशन पाकिस्तान में होती है, जो कि बनता दिख रहा है। तो इंटरनेशनल रिलेशन, आप जीएस पेपर टू पढ़ते होंगे, उसमें इंटरनेशनल रिलेशन उस पूरा खंड है, उसमें भारत और उसके पड़ोसी देश एक उपखंड है, तो उसके तहत आपके लिए यह इंपॉर्टेंट मुद्दा होने वाला है। अब चलिए इस पर जरा विस्तार से देख लेते हैं कि क्यों ऐसा कहा जा रहा है। इस पूरे घटनाक्रम को बहुत ध्यान से, बहुत आराम से समझिए, क्योंकि आपके लिए यह समझ विकसित करने वाला तो है ही, साथ ही यह देखने को मिलेगा कि ये दुनिया और खास करके साउथ एशिया की जब बात करेंगे, जिसमें भारत भी है, जिसमें पाकिस्तान भी है, अफगानिस्तान है, बांग्लादेश है, भूटान है, श्रीलंका है, मालदीव है, नेपाल है, तो ये आगे कैसे बढ़ेगा, इसके शांति और समृद्धि के लिए आपको ये चीजें समझना बेहद जरूरी है। पाकिस्तान में फिर से ढाका संकट जैसी घटना की आशंका बताई जा रही है। चलिए इसको देखते हैं और यहाँ पर न्यूज़पेपर में देखेंगे काफी चर्चा चल रहा है इस चीज का, पूरे इंटरनेशनल मीडिया में इस चीज का चर्चा चल रहा है, क्योंकि जाहिर सी बात है, देखिए समझिए इस चीज को कि व्यक्ति कह कौन रहा है, किसी जर्नलिस्ट के द्वारा नहीं कहा जा रहा है, किसी मीडिया ने अपना रिपोर्ट नहीं प्रकाशित कर, किया है, पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री के द्वारा कहा जा रहा है। तो जाहिर सी बात है जो व्यक्ति उस देश में संवैधानिक पद पर लंबे समय तक बैठा रहा हो, जो वहां का आप कह सकते हैं विपक्षी पार्टी का एक संस्थापक रहा हो, अगर वह कह रहा है तो जाहिर सी बात है यह मुद्दा जो है गंभीर है पाकिस्तान के लिए, बहुत खतरनाक है पाकिस्तान के लिए। तो यहां पर वही कहा जा रहा है, Dhaka-like Tragedy की चर्चा किया गया है और Ex-PM Imran Khan के द्वारा यह बात जो है इसकी चेतावनी दी गई है। अब डॉन अखबार, डॉन अखबार जो है पाकिस्तान का एक इंग्लिश न्यूज़पेपर है, काफी पुराना है, काफी प्रसिद्ध है। ब्रिटिश शासन जब हुआ करता था उस समय से ही यह अखबार जो है वहां पर चल रहा है। ठीक है, अब देखिए इसमें कुछ खबर आया है, इसको जरा हम विस्तार से समझते हैं कि क्या-क्या डॉन अखबार ने कहा है। Events may lead to another Dhaka tragedy. ठीक है, अब यहां पर देखिए क्या-क्या कहा गया है। यहां पर देखिए सबसे पहले कहा गया है 1971 का ढाका ट्रेजेडी हो सकता है। तो सबसे पहले यहां पर एक चीज हमें समझ लेना है कि 1971 का ढाका ट्रेजेडी जो उसको कहा गया है, तो बांग्लादेश यानी कि उस समय का जो पूर्वी पाकिस्तान हुआ करता था और आज का जो बांग्लादेश है उसकी राजधानी ढाका, तो उसको इसी शब्द से डिनोट किया गया है, यानी कि पाकिस्तान का एक हिस्सा पूरा कट करके नया देश ही बन गया। तो यह बात है यहां पर कही जा रही है, इमरान खान के द्वारा कहा जा रहा है। अब देखिए यहां पर कहा क्या गया है, लॉजिक क्या दिया गया है कि देखिए कि कोई भी देश है और उस देश की संस्था यदि स्टेबल होना चाहती है तो उस देश के इकोनॉमी को स्टेबल होना पड़ेगा। यदि वहां के इकोनॉमी स्टेबल नहीं है तो जाहिर सी बात है लंबे समय तक आप लोगों को नहीं रोक सकते, क्योंकि इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा।
महंगाई बढ़ेगा, लोगों के पास जो है पर्याप्त धन नहीं होंगे, ठीक है, परचेजिंग पावर जो है लगातार उस पैसे का, जैसे पाकिस्तानी पैसा है तो उसका परचेजिंग पावर गिरता जाएगा, यानी कि डॉलर के मुकाबले जो है उसकी स्थिति ज़्यादा खराब होती चली जाएगी। आपने अर्थव्यवस्था में इन चीज़ों को पढ़ा होगा। और जब ये सब चीज़ें होगा तो जाहिर सी बात है क्या हो जाएगा, एक तरह से राजनीतिक संकट उत्पन्न हो जाएगा, जनता का जो है असंतोष राजनेताओं में हो जाएगा। और इस स्थिति में क्या हो जाएगा, एक तरह से आप कह सकते हैं कि गृह युद्ध जैसा स्थिति हो सकता है, जनता जो है सड़कों पर आ जाएगी, ठीक वैसा ही जैसा कि आपने श्रीलंका में देखा होगा। श्रीलंका में प्रेसिडेंट हाउस में जिसमें प्रेसिडेंट रहा करते थे उसमें जनता चले गए, ठीक है, आंदोलन करते हुए उनके बेडरूम में जाकर के सब आराम कर रहा था, ठीक है, आपने देखा होगा चैनल पे देखा होगा, न्यूज़ चैनल पे, अखबार में आपने ये सब चीज़ें देखी होगी। तो क्या वही चीज़ें पाकिस्तान में होना होने जा रहा है? क्योंकि पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था की हालात कुछ ऐसे हैं कि यहाँ से अब उसे संभाल पाना किसी के लिए भी असंभव सा लग रहा है। और तब और भी अधिक जब पाकिस्तान पूरी तरह से कर्ज के जाल में फंस चुका है, खास करके अपने मित्र चीन के द्वारा ही। तो यही सब बातें यहाँ पर इमरान खान कह रहे हैं कि आपको स्टेबल इकोनॉमी चाहिए, और स्टेबल स्टेबल इकोनॉमी होगा तभी जो देश है और देश के अंदर जो इंस्टीट्यूशन है, संस्था है, वह स्टेबल हो पाएगा। यदि ऐसा नहीं होता है तो फिर सिचुएशन बहुत खराब ही होगा। हम आएंगे ढाका ट्रेजेडी को लेकर के मैं आपसे चर्चा करूंगा। दरअसल हुआ क्या, इमरान खान अभी ये बयान क्यों दे रहे हैं? आप जान रहे हैं कि इमरान खान की पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी, जिसको शॉर्ट में कहा जाता है पीटीआई, ठीक है। तो पीटीआई पार्टी को बैन कर दिया गया, यहां पर ध्यान रखना है आपको। बैन क्यों कहा कर दिया गया पाकिस्तान सरकार के द्वारा? बैन इसीलिए कर दिया गया कि इस पार्टी पर यह आरोप लगा कि टेररिस्ट के साथ इसका सांठगांठ है, भ्रष्टाचार के आरोप भी लगाए गए, कई तरह के आरोप लगा करके इस पार्टी को पूरी तरह से बैन कर दिया गया। देखिए बात जो भी है, लेकिन सच्चाई यह है कि इमरान खान की प्रसिद्धि जो है पाकिस्तान में लगातार बना हुआ था। अभी हाल ही में 2024 के शुरुआत में पाकिस्तान में जनरल इलेक्शन हुआ था, ठीक है, तो वहां पर लगभग स्थिति यह बन गया था कि वो चाह ही नहीं रहे थे कि पीटीआई इलेक्शन लड़े, ठीक है, तो पहले ही पार्टी को यहां पर बैन कर दिया गया। इमरान खान अभी भी जेल में है, ठीक है, तो जेल से ही उन्होंने ये मैसेज भी दिया है। इसके अलावा इनकी पार्टी जो है यहां पर अगर चुनाव लड़ी भी है तो इनके जो उम्मीदवार हैं वह निर्दलीय रूप से इस बार का चुनाव लड़े हैं, ठीक है। तो यहां पर पूरी तरह से कोशिश किया गया कि इमरान खान को सत्ता में नहीं लौटने देना है। और इस सब के पीछे साजिश किसकी बताई जाती है, तो यहां पर है Pak Army की नाम आता है। Pak Army के विषय में समझिए, पाकिस्तान एक ऐसा देश रहा है जो अपने निर्माण से ही 14 अगस्त 1947 को भारत से अलग होकर के धर्म के नाम पर पाकिस्तान बना है। मोहम्मद अली जिन्ना आप जानते ही हैं, आपको परिचित हैं इन सब चीज़ों से।
मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ा होगा। तो उस समय से ही पाकिस्तान में आर्मी का बोलबाला हो गया, ठीक है। और आर्मी जो है सत्ता पर हमेशा कब्जा करना चाह रही है वहां पर, ठीक है। और ये चीजें जो है इमरान खान के साथ कहीं ना कहीं कोलैप्स हो गया, कहीं ना कहीं टकराहट हुआ आर्मी और इमरान खान की, और आर्मी फिर आगे निकली और इमरान खान को सत्ता से बाहर करके विभिन्न तरह के आरोप लगा करके जेल में डालना का काम किया गया, ठीक है। यह कहा जाता है इमरान खान के पार्टी के द्वारा ये सारी चीजें कही जाती है, ठीक है। तो इसको लेकर के अब इमरान खान फिलहाल जेल में है, उनकी वाइफ भी जेल में है, चौदह साल का जेल दे दिया गया उनकी वाइफ को, उनके घर में ही एक कह सकते हैं कि जेल बना दिया गया उनके घर को, वो घर में ही नज़रबंद है और ये एक जेल में जनाब है। तो इनसे जब मिलने गया इनका लीगल टीम, अभी ईद का समय था, तो ईद पर जब इनकी लीगल टीम इमरान खान से मिलने गई तो इन्होंने मैसेज भेज पाया और लीगल टीम ने बाद में आकर के एक प्रेस नोट जारी किया। ठीक ऐसा ही जैसे कि अभी आप इसको रिलेट कर पाएंगे। दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल अभी तिहाड़ जेल में है, ठीक है, उन्होंने मुख्यमंत्री पद से देखिए इस्तीफा भी नहीं दिया अभी, तो वहां से वो मैसेज देते हैं, ठीक है। और उनकी वाइफ आप जानते हैं सुनीता केजरीवाल हैं, वो क्या करते हैं मीडिया के सामने आकर के उनके मैसेज को पढ़ देते हैं, प्रेस नोट जारी कर देते हैं। ये आप देख रहे हैं अभी न्यूज चैनल पे चल रहा है, आपने ऐसा भी देख रहा होगा। ठीक ऐसा ही वहां का सिचुएशन हुआ है। इमरान खान हालांकि प्रधानमंत्री नहीं है, ठीक है, वह पीटीआई के संस्थापक हैं, जेल में है, लेकिन जेल से उनका मैसेज उनकी लीगल टीम प्रेस नोट के जरिए जारी की है। अब उसमें कुछ बातें कही गई है और इमरान खान ने एक कमीशन का चर्चा किया, एक कमीशन ने रिपोर्ट दिया था पाकिस्तान में, ठीक है, और हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट, ये रिपोर्ट आया था। इस रिपोर्ट को लेकर के एक बातें कही गई। इस रिपोर्ट में एक बात सबसे अहम किया गया था, जब ये रिपोर्ट सबमिट किया गया उसमें लंदन प्लान का चर्चा किया गया। अब ये लंदन प्लान क्या है, देखिए इसी सब चीजों को ध्यान से समझने की जरूरत है। इंटरनेशनल रिलेशन को पढ़ते हुए यदि आप इन सब चीजों को नहीं समझ पाएंगे, सिर्फ आप समझेंगे कि हाँ फैक्ट कुछ याद कर लिया, मैप को देख लिया, तो मामला आपका क्लियर नहीं होगा। आप जब आंसर राइटिंग करेंगे तो बहुत अच्छा डेप्थ तक आप नहीं जा पाएंगे, फिर UPSC अच्छे मार्क्स आपको रिवार्ड भी नहीं करेगी। तो यहाँ पर लंदन प्लान की चर्चा इसमें किया गया था, ठीक है। अब ये लंदन प्लान क्या है? लंदन प्लान कहने का मतलब देखिए, लंदन ये जाहिर सी बात है ये ब्रिटिश की बात की जा रही है, तो यहां पर यह कहा गया कि बाहरी हस्तक्षेप क्या होगा, बाहरी हस्तक्षेप। अब यह बाहरी हस्तक्षेप कहां पर होगा? तो जाहिर सी बात है ये इलेक्शन में होगा। और इलेक्शन में क्यों होगा? तो जो गवर्नमेंट स्टेबल है ना, उसको स्टेबल रहने नहीं दिया जाएगा। स्टेबल गवर्नमेंट नहीं चाहेंगे हम, स्टेबल गवर्नमेंट नहीं चाहेंगे तो क्या होगा कि उस देश में जो भी हम काम करवाना चाहे वह काम हम करवा सकते हैं, ठीक है, यह कोशिश की जाती है। अब इसमें दो तीन चीजें आता है, जाहिर सी बात है पॉलिटिकल ग्रीड की बात की जाती है, यानी कि जो राजनेता है उनमें सत्ता प्राप्त करने की लालच है, तो वह अपने देश के खिलाफ ही किसी और लॉबी का साथ देने लगते हैं। और यहां पर फिर क्या होता है, मिलिट्री ऑपरेशन होता है। ध्यान से समझना इन चीजों को, मिलिट्री ऑपरेशन की बात की जाएगी और फिर उसके द्वारा कहीं ना कहीं दूसरे पक्ष को, जिसको हम सत्ता से बेदखल करना चाहते हैं, उसको जनता के नज़रों में गिरा करके, उस पर करप्शन का चार्ज लगा करके उसको किसी भी तरह से जेल में डाल दिया जाए ताकि वह चुनाव की प्रक्रिया में शामिल ही ना हो पाए। यह जो पूरी तरह से प्लान किया गया था, यह रिपोर्ट जो है हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट, इसने पहली बार लंदन प्लान का चर्चा किया। अब इसी रिपोर्ट का हवाला दे रहे हैं इमरान खान और वो कह रहे हैं कि ये लंदन प्लान जो है फिर से एक्टिव है पाकिस्तान के लिए। समझ रहे हैं? यानी कि पाकिस्तान की राजनीति में पाकिस्तान का जो नेशनल इंटीग्रिटी है, राष्ट्रीय अखंडता, उसको तोड़ने के लिए आज भी लंदन प्लान जो है वो एक्टिव है। मैं इसको चर्चा करूंगा जब भी पाकिस्तान की मैप अभी आपको मैं बताऊंगा, आपको समझाऊंगा कि किस तरह से पाकिस्तान के किस किस राज्य में क्या-क्या तोड़ने की बात कही जा रही है। और जो लोग यूरोप में हैं, बहुत सारे संगठन के लोग हैं, अमेरिका में हैं, वहां से वो लॉबी चला रहे हैं कि ठीक इस तरह से कि वहां से हम तोड़ के अलग कर ले। आप रिलेट कर पाएंगे। देखिए, खालिस्तान मूवमेंट, किसान आंदोलन देखा था, उसमें यह आरोप था सरकार का कि खालिस्तान मूवमेंट उसमें शामिल हो गया, ठीक है। और खालिस्तान का क्या मांग है कि भारत में जो पंजाब का हिस्सा है, जो हरियाणा का हिस्सा है या हिमाचल प्रदेश का थोड़ा सा हिस्सा है, और पाकिस्तान में जो पंजाब का हिस्सा है, इस सबको मिला करके हम एक राष्ट्र बनाएंगे। अब देख लीजिए, इस मैप पर दिखा देता हूं, इसलिए मैंने कहा थोड़ा डिटेल से समझ लीजिए इन चीजों को, ताकि आपके समक्ष कभी भी ये सब मुद्दा आ जाए, ठीक है, तो आप इसको सही से समझ पाएंगे। देखिए, ये वाला जो एरिया है पूरा पाकिस्तान का यह पंजाब राज्य पड़ता है, और ये वाला चंडीगढ़, ये यहाँ पर हिमाचल और हरियाणा वगैरह। तो ये थोड़ा सा, ये मतलब मैं सांकेतिक रूप से मैं बता रहा हूँ, ये पूरा जो एरिया है, ठीक है, इस एरिया के आसपास जो है खालिस्तान नए राष्ट्र बनाने की बात की जाती रही है, ठीक है। वे लोग जो चाहते हैं कि खालसा पंथ की भूमि हो, भारत से अलग करके इस भाग को चाहते हैं। अब ये लोग कहाँ से प्लान कर रहे हैं? ये भी यूरोप से बैठे हुए हैं, ये भी अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में इनका संगठन है, ठीक है। तो यही बातें जो है यहां पर ये लंदन प्लान के जरिए कह रहा है कि भारत और पाकिस्तान के एक हिस्से को जिस तरह से तोड़ने की, अलग करने की कोशिश की जा रही है, वैसे ही लंदन प्लान एक्टिव है। और लंदन प्लान एक्टिव होकर के ये जो पाकिस्तान का अलग अलग राज्य देख रहे हैं, इसको तोड़ने की कोशिश की जा रही है, ठीक वैसे ही जैसे कि बांग्लादेश को अलग कर लिया गया था उन्नीस सौ इकहत्तर में। मामला क्लियर हो रहा है, समझ में आ रहा है? यही बातें यहां पर इस रिपोर्ट में, ये जो डॉन अखबार में प्रकाशित हुआ है, इसमें ये बात इमरान खान इसके जरिए कहना चाह रहे हैं। इतना मामला समझ में आ गया। अब यहां पर एक बात इमरान खान ने कहा, जब इमरान खान सत्ता में थे तो लगातार जो है आर्मी चीफ से उनका टकराहट हो रहा था, और यह समझ में आ रहा था कि आर्मी चीफ से टकराहट हो रहा है तो वो सत्ता में बने नहीं रह पाएंगे। क्योंकि पाकिस्तान का कोई भी प्राइम मिनिस्टर रहा हो, यदि आर्मी चीफ से उसकी साठगांठ सही नहीं रहा, यारी दोस्ती सही नहीं रही, तो वो सत्ता में नहीं रह पाए। इसीलिए आप देखेंगे पाकिस्तान जब से बना है तब से कोई भी प्राइम मिनिस्टर शायद ही अपना पांच साल का कार्यकाल पूरा कर पाए हो। पाकिस्तान का इतिहास है। इसके अलावा जो भी प्रधानमंत्री पाकिस्तान में बनता है वह प्रधानमंत्री जब पद पर नहीं रहता है, पद से अपदस्थ किया जाता है, उसके बाद या तो वो भाग जाता है विदेश रहने के लिए या फिर वो जेल जाता है पाकिस्तान में। यानी कि किसी ना किसी रूप में उस पर करप्शन का चार्ज लगा करके उसको सत्ता से बेदखल किया जाता है। और इसी का दो चीज कहा गया इस लंदन ऑपरेशन में कि एक तो जो आएगा वह क्या आएगा, पॉलिटिकल, पॉलिटिकल ग्रीड की बात की गई, और दूसरी बात की गई क्या यहां पर, मिलिट्री ऑपरेशन, मिलिट्री ऑपरेशन। ये दोनों चीजें जो है ये लंदन प्लान का हिस्सा है। यही इमरान खान कहने की यहां पर कोशिश कर रहे हैं और इस सब के जरिए जो है एक जो है स्टेबल गवर्नमेंट को तोड़ने की कोशिश की जाएगी, क्षेत्र को अलग करने की कोशिश की जाएगी और फिर वहां पर इकोनॉमिक क्राइसिस आएगा, इंस्टीट्यूशन देश के चरमराएंगे, जनता में असंतोष होगा और कहीं ना कहीं गृह युद्ध जैसी स्थिति हो जाएगी, देश का जो क्षेत्र है वह टूट जाएगा। ये बातें यहां पर कही जा रही। अब एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है इस प्रेस नोट में जो कहा गया उनकी लीगल टीम के द्वारा कि इमरान खान जो है फिर से मिलिट्री के साथ बातचीत करने के लिए तैयार हैं। देखिए, again he hinted that he was ready to talk to the military establishment, claiming that it would be the best interest of the country. अब यहां पर यह हिंट है कि क्या फिर से इमरान खान मिलिट्री से बात करना चाहेंगे, सेना प्रमुख से बात करना चाहेंगे, और यदि ये चीजें होता है, अभी हिंट मिला है यानी कि बातें कही गई है, लेकिन आगे अपडेट क्या होगा आने वाले कुछ दिनों में यह देखना होगा। और ये सब चीजें हो जाता है तो पाकिस्तान में जो राजनीतिक संकट बना हुआ है, शहबाज शरीफ अभी प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं पाकिस्तान की, लेकिन राजनीतिक संकट अभी पाकिस्तान से हटा नहीं है, क्योंकि उनकी गवर्नमेंट जो है मेजोरिटी की गवर्नमेंट नहीं है, अलायंस है, ठीक है। और अलायंस जो है ना, गठबंधन की सरकार, उसकी बहुत सारी मजबूरियां होती है, कई पैरों पर चलता है, कई पिलर होता है, एक पिलर भी खत्म हुआ वो अलायंस की गवर्नमेंट खत्म हो गई, ठीक है। तो यहां पर यही शंका कहा जा रहा है। अब जरा देखते हैं, जैसा मैंने पहले कहा था कि ढाका ट्रेजेडी के बारे में, ढाका क्राइसिस भी इसे कहा जाता है, ढाका संकट। तो क्या है जरा इसको देखिए। देखिए ये घटना 1971-70 की है, ठीक है। तो यहां पर हम सबसे पहले समझ लिए, ढाका बांग्लादेश की अभी राजधानी है। बांग्लादेश उस वक्त पूर्वी पाकिस्तान हुआ करता था, ठीक है, और इसी वजह से इसको ढाका क्राइसिस कहा जाता है या ढाका ट्रेजेडी कहा जाता है। देखिए उस वक्त जो है 1970 में एक चुनाव होता है, इस कहानी को समझ लीजिए थोड़ा सा, आपके लिए आसान हो जाएगा समझना इस टॉपिक को। 1970 में पाकिस्तान में एक चुनाव होता है, यहां समझिए इस मैप पर। अब ये जो चुनाव हो रहा है, यह इस स्थिति में ये चुनाव हो रहा है कि ये पाकिस्तान का हिस्सा है, यहां आप देख रहे हैं ये जो है पाकिस्तान का हिस्सा, और दूसरा ये जो है बांग्लादेश, ठीक है। ये दोनों उस वक्त पाकिस्तान का ही होता था, ये पाकिस्तान हो गया और ये इसको कहा जाता था पूर्वी पाकिस्तान, ठीक है, ये पूर्वी पाकिस्तान हुआ करता था। उस वक्त एक चुनाव हुआ, जनरल इलेक्शन हुआ। उस वक्त के सेना प्रमुख पाकिस्तान के 1970-71 में पाकिस्तान के जो सेना प्रमुख थे उनका नाम था याह्या खान। ठीक है, अब एक बात समझ लीजिए, याह्या खान जो है खुद उस वक्त पाकिस्तान के प्रेसिडेंट बनना चाहते थे। ठीक है, अब ये प्रेसिडेंट बनना चाहते थे तो इन्होंने ये चाहते थे कि इलेक्शन में थोड़ा सा हेरफेर हो जाए। तो इलेक्शन हुआ, जनरल इलेक्शन हो गया। उस वक्त भी स्थिति था कि पाकिस्तान का जो आप देखेंगे इकोनॉमिकल क्राइसिस उसमें बहुत चरम पे था, इन्फ्लेशन हाई था, ठीक है, और राजनीतिक रूप से अस्थिरता का माहौल बना हुआ था। चुनाव होता है, चुनाव में क्या होता है कि वहां पर आवामी लीग, आवामी लीग एक बड़ी पार्टी बन के आ जाती है और बड़ी पार्टी कहने का तात्पर्य इतना कि उसे पूर्ण बहुमत मिल जाता है। अब प्रश्न उठता है कि ये आवामी लीग कौन है? आवामी लीग के जो प्रमुख हैं वह शेख मुजीबुर रहमान। मुजीबुर रहमान वो व्यक्ति है जो कि अभी बांग्लादेश की जो प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना, उनके पिता रहते हैं। बाद में इन्हें जेल में डाल दिया जाता है, फिर इनकी हत्या भी कर दी जाती है उस आवास में घुस करके, और फिर इनके परिवार की भी हत्या कर दी जाती है। उस परिवार में केवल दो ही लोग बचते हैं, एक शेख हसीना और एक उनकी बहन। ये भी इसीलिए कि ये विदेश में उस वक्त रहती है पढ़ने के लिए, लंदन में रहती है, और इसीलिए बच जाती है, नहीं तो इनका भी हत्या कर दिया जाता। तो ये मामला उस वक्त काफी चला था। ठीक है, तो आवामी लीग जो है वह पूर्ण बहुमत में आ गई। अब यहां पर समझिए, याह्या खान के तो मन में यह था कि मुझे बनना है प्रेसिडेंट, और इधर आवामी लीग पूर्ण बहुमत में आ गई। याह्या खान चाहते थे कि ये जो हंग असेंबली हो जाए, हंग पार्लियामेंट। अब हंग पार्लियामेंट कहने का मतलब है त्रिशंकु संसद। त्रिशंकु संसद उस संसद को कहते हैं जिसमें किसी भी पार्टी को फुल मेजोरिटी ना हो, पूर्ण बहुमत से कोई भी पार्टी ना आ पाए। ठीक है, देखिए यहां पर हंग पार्लियामेंट की बात की जा रही है। तो ये बात जो है इमरान खान भी अपने पूरे स्टेटमेंट में इस बात की खुलासा कर रहे हैं। एक बार इमरान खान जेल से बाहर आए थे तो एक वीडियो देखिएगा आप, यूट्यूब पर जाकर तो सर्च कर लीजिएगा, इमरान खान जो है ये बात कह भी रहे हैं एक वीडियो के माध्यम से, सारा चीज समझा रहे हैं पाकिस्तान की जनता को। तो याह्या खान चाह रहे थे कि त्रिशंकु संसद हो जाए, त्रिशंकु संसद नहीं हुआ, किसी एक पार्टी को पूर्ण बहुमत हो गया। अब इनको प्रेसिडेंट बनने का जो सपना था वह धूमिल होता गया। फिर इन्होंने क्या किया, एक इनका आरोप है, मतलब इमरान खान का यह कहना है कि एक फेक बाय इलेक्शन कराया गया। उस समय चुनाव हुआ था 1970 में, एक उपचुनाव हुआ था पाकिस्तान में, और उस उपचुनाव की स्थिति फिर अलग तरह के देखने को मिल गई। वो उस उपचुनाव में आर्मी का दबदबा रहा, और जिस आवामी पार्टी की मैंने कहा कि वो पूर्ण बहुमत में आई थी, शेख मुजीबुर रहमान की पार्टी, उस पार्टी को केवल इन लोगों ने 80 सीट पर समेट दिया, यानी कि अब वो पूर्ण बहुमत की पार्टी नहीं रह गई। आजकल उस पार्टी का नाम है बांग्लादेश आवाम पार्टी। ठीक है, तो यहां पर अगर आप स्थिति देखेंगे तो उस समय के बाद जो है यहां पर स्थिति बदल गया था। अब देखिए इस, इस आंकड़े को जरा देख लेते हैं।
Party position in national assembly, ये जो है उसी समय का 1971 वाला मैं मामला कह रहा हूं, ये आवामी लीग को 160 सीट मिला था, ठीक है। अब ये 160 सीट अगर आप देखेंगे और सात जो है एक्स्ट्रा, ये जो है रिजर्व सीट हुआ करता था उस समय वुमेन के लिए पार्लियामेंट के अंदर, पाकिस्तान की बात की जा रही है। बाकी पार्टियों की स्थिति देखेंगे तो बहुत ज्यादा सीट नहीं है यहाँ पर, ठीक है। टोटल 313 सीट यहाँ पर है, ठीक है। तो इसके हिसाब से अगर आप बांग्लादेश की स्थिति देखेंगे, ईस्ट बंगाल वाला यानी कि वही जो आज का बांग्लादेश है, तो आप देखेंगे कि 75.1% जो सीट है वह आवामी लीग ने जीत लिया, ठीक है। अब इस हिसाब से शेख मुजीबुर रहमान को प्रेसिडेंट बनना था, लेकिन इस तरह की स्थिति जो वहां पर किया गया, बाय इलेक्शन किया करा दिया गया यहाँ खान के द्वारा, और फिर यहाँ पर कोशिशें जो है इस तरह की की गई कि सत्ता में इसको ना आने दिया जाए, और बाद में फिर इन्हें जेल में डाल दिया गया। तो यही चीजें जो है इस डॉन के रिपोर्ट के द्वारा सारी बातें यहाँ पर कही गई है, ठीक है। तो इतना मामला आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब बांग्लादेश का जो ये जन्म है वह किस तरह से हुआ था, यानी कि ढाका ट्रेजेडी की हमने चर्चा कर ली। अब ढाका ट्रेजेडी के साथ बांग्लादेश का किस तरह से जन्म होता है, देखिए पूर्वी पाकिस्तान के नेता शेख मुजीबुर रहमान के जेल में जाने से पाकिस्तान के विभाजन की शुरुआत हो गई। जनता में असंतोष हुआ, वहां पर कत्लेआम शुरू हो गया बांग्लादेश में। उस वक्त के पूर्वी पाकिस्तान में 30 लाख लोगों का खून कर दिया गया। लोग वहां से भाग करके भारत के तरफ पलायन करने लगे। अब स्थिति इतनी ज्यादा जटिल थी, उस वक्त भारत के प्रधानमंत्री हुआ करते थे इंदिरा गांधी, उन्होंने भी मदद करने के लिए हाथ बढ़ाया। 3 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान ने फिर भारत पे हमला कर दिया। ये पाकिस्तान की यहां पर आखिरी गलती थी बांग्लादेश विभाजन होने के लिए, ठीक है। एक तरफ वो गृह युद्ध से झेल रहा है, दूसरी तरफ जो मजबूत इंडियन आर्मी थी उस पर हमला कर दिया गया। अब यहां पर समझिए 1962 में चीन के साथ भारत का युद्ध हुआ था। अब इसमें भारत को शिकस्त मिला था, तो पाकिस्तान ने 1965 में भारत पर, आप जानते होंगे, एक युद्ध छेड़ दिया। इसने सोचा यहां पर आर्मी कमजोर है, यहां पर मामला बन जाएगा, लेकिन इस वक्त भी भारत जीत गया। फिर 1971 में का मामला आया, सोचा कि यहां पर मामला बनेगा, लेकिन इसमें तो और ज्यादा बेइज्जती हो गया। इसमें तकरीबन पंचानवे हजार से अधिक पाकिस्तानी सेना को समर्पण करना पड़ा भारतीय सेना के समक्ष। सेना के समर्पण का मतलब जानते हैं? सेना के समर्पण का ये मतलब नहीं होता कि ठीक है हम हार मान लिए। बहुत बेइज्जती होती है, बहुत जलील हो जाता है। जब भी सेना का समर्पण होता है तो आप जो कैप आर्मी पहनते हैं तो वो कैप रखा जाता है, हथियार रख दिया जाता है, जो बैच होता है बेल्ट उतार के रखा जाता है। और यही जो है ना, ये अभिमान है सेना का। किसी भी आर्मी से जब ये छीन लिया जाए, सिर्फ हथियार डालना मुद्दा नहीं होता है, जब आपसे आपका कैप ले लिया जाए, आपसे आपका बैच और बेल्ट उतरवा लिया जाए, तो ये अपने आप में बहुत बेइज्जती का मसला होता है। और पाकिस्तानी सेना का ये हुआ तकरीबन मैंने कहा 95,000 प्लस। अब सोच सकते हैं इतनी बड़ी तादाद में शायद ही विश्व में कभी किसी आर्मी ने समर्पण किया हो, और भारतीय सेना ने यह करवा लिया था। इंदिरा गांधी उस वक्त देश की प्रधानमंत्री हुआ करती थी और बहुत मजबूती से उस वक्त काम किया गया और फिर बांग्लादेश को अलग कर दिया गया। 16 दिसंबर के दिन पाकिस्तान ने भारत के सामने घुटने टेके, ये समर्पण की बात की गई। पाकिस्तान की सेना के आत्मसमर्पण के साथ ही बांग्लादेश का जन्म हुआ। 25 मार्च उन्नीस में पाकिस्तान की सेना ने शुरू किया ऑपरेशन सर्चलाइट, ठीक है। ये ऑपरेशन सर्चलाइट भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, ये बांग्लादेश जब बन गया था उसका नया मैप है, ठीक है। पूर्वी पाकिस्तान बना बांग्लादेश। 26 मार्च 1971 को शेख मुजीबुर रहमान ने पूर्वी पाकिस्तान को स्वतंत्र देश उस वक्त घोषित कर दिया। इसके बाद पाकिस्तान में 9 महीने चला युद्ध। इस दौरान बांग्लादेश के लाखों लोगों ने भारत में शरण ले ली, जैसा मैंने पहले भी कहा। 16 दिसंबर 1971 को भारतीय सेना के सामने पाकिस्तानी सेना ने समर्पण किया और इसके साथ ही उस वक्त जो है युद्ध खत्म हो गया। तो ये मामला जो पूरा था वह एक तरह से कह सकते हैं आप, इसे ढाका ट्रेजेडी कहा गया। एक ऐसा ट्रेजेडी जिसने एक देश को तोड़ दिया और उस देश का बड़ा हिस्सा एक नया राष्ट्र बन गया, ठीक है। तो यही कहा जा रहा है कि आगे ढाका ट्रेजेडी हो सकता है। राजनीतिक स्थिरता की अगर अस्थिरता की बात करेंगे तो 2018 के पाकिस्तान के चुनाव का नतीजा अगर आप देखेंगे तो पीटीआई, ये जो है इमरान खान की पार्टी हुआ करती है, एक सौ उनचास सीट यहाँ पर आया था। जाहिर सी बात है पूर्ण बहुमत की स्थिति आप देखेंगे, क्योंकि यहाँ पर कुल सीटें अगर आज की तारीख में देखें तो दो सौ छियासठ है और बहुमत एक सौ चौंतीस पर ही है, तो उस हिसाब से ये पूर्ण बहुमत में हुआ करती थी, ठीक है। ये पार्टी, इमरान खान प्रधानमंत्री भी बने, बाद में सेना के साथ संबंध सही से चला नहीं और उन्हें हटा दिया गया। पीएमएल एन यानी कि ये जो नवाज शरीफ वाली पार्टी है वो पार्टी है P M L N, N for Nawaz, इनको 82 मिला यानी कि पूर्ण बहुमत में उस वक्त नहीं आए थे, और पीपीपी ये चौवन पर आ गया। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का डेटा है। ये जो इस बार चुनाव हुआ है 2024 के शुरुआत में जो चुनाव हुआ है उसकी हालत देख लीजिए। यहाँ पर भी ये उम्मीद किया जा रहा था कि इमरान खान की पार्टी को बैन कर दिया गया, ये जेल में डाल दिए गए, तो उम्मीद किया जा रहा था कि इनकी पार्टी जो है पूरी तरह से कोलैप्स कर जाएगी और इनके पार्टी से लड़ने नहीं दिया गया तो निर्दलीय उम्मीदवार लड़ा। और फिर भी देखेंगे तो पीटीआई के समर्थक, देखिए यहाँ है ना, पीटीआई समर्थक लड़ा यानी कि निर्दलीय, ये फिर भी 93 सीट लेकर के आ गए। तो जाहिर सी बात है ये सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन के उभरी। इसके बावजूद भी ये कहा जा रहा था कि क्या सत्ता में आ जाएगा, लेकिन सत्ता में आर्मी के द्वारा नहीं आने दिया गया। बाकी सभी ने मिलकर के गठबंधन कर लिया। नवाज शरीफ की पार्टी जो है पीएमएल एन, इनके इन ये कहा जा रहा था कि ये ज़्यादा बहुमत ले सीट लेके आएगी और बहुमत में आ जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। फिर इन सब ने मिलके पीपीपी के साथ मिलकर के इन्होंने गठबंधन किया और फिर ये सत्ता चला रहे हैं। शहबाज शरीफ जो है वह फिर वहां पर अभी प्रधानमंत्री बने हुए हैं। तो ये स्थिति वहां की अभी की है। तो जाहिर सी बात है कि आप देख रहे हैं कि राजनीतिक अस्थिरता जो है अभी भी वहां पर ठीक वैसे ही बनी हुई है जैसे कि 1971 में हुआ करता था। और इकोनॉमिक क्राइसिस की बात तो आप जानते ही कि पाकिस्तान की हालत अभी क्या है, अभी मैं थोड़ा और भी बता दूंगा। अब यहां पर देखिए, ये मैप आप देख लीजिए, इंडिया का मैप देख रहे हैं आप, इंडिया के साथ पाकिस्तान को आपने समझ लिया। यहाँ बांग्लादेश जो कि अब उस वक्त का पूर्वी पाकिस्तान और आज का बांग्लादेश हो गया। अब जरा यहां पर देखते हैं पाकिस्तान का मैप। देखिए पाकिस्तान को मैप को देखने के लिए थोड़ा सा संभल के देखना होगा। यहां पर देखिए ये एरिया जो आप देख रहे हैं ये है पाकिस्तान वाला हिस्सा, ठीक है, इधर से इधर पाकिस्तान पड़ जाता है। लेकिन अगर आप यहां पर गौर करेंगे तो इस मैप में ये वाला हिस्सा जो है वह पाकिस्तान को दिया गया है, यानी कि इतना हिस्सा ही इस मैप में पाकिस्तान का है। लेकिन ये वाला जो हिस्सा है पीओके वाला, ये ना, ये गिलगित बाल्टिस्तान का पीओके का हिस्सा है, इस पे पाकिस्तान का अवैध कब्जा है, इसीलिए ये हिस्सा भी इस मैप में पाकिस्तान के साथ दिखाया गया है। वैसे ये भारत का हिस्सा है, ध्यान रखना है, भारत का अभिन्न अंग है, लेकिन चूंकि पाकिस्तान का अवैध नियंत्रण है तो पाकिस्तान के साथ दिखाया गया है उसमें। और यह वाला जो हिस्सा आपको दिख रहा होगा, ये आप यहां से कुछ ऐसे समझ लीजिए, ये वाला यहां तक, ये पीओके वाला हिस्सा है, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर की जो हम बात करते हैं, ठीक है। तो यहां पर हम लोग इसे अवैध नियंत्रण पाकिस्तान का कहते हैं और पाकिस्तान कहता है ये आजाद कश्मीर है। तो ये वाला हिस्सा वो है, ठीक है, इसीलिए इस मैप के साथ दिखा दिया गया है, लेकिन आपको समझना है। अब जरा देखते हैं कि पाकिस्तान के ताजा हालात क्या है। देखिए ये पाकिस्तान का मैप है। पाकिस्तान का जो सबसे समृद्ध राज्य है वह है पंजाब है। पंजाब किस हिसाब से, तो एक तो जनसंख्या यहाँ की ज्यादा है, दूसरी बात क्या है कि यहाँ पर राजनीतिक स्थिरता के मामले में भी ये ज़्यादा अच्छा है और आर्थिक स्थिति में भी ये राज्य ज़्यादा अच्छा है। तो पाकिस्तान की अगर स्थिति देखेंगे तो पंजाब को अधिक महत्व मिल जाता है, ठीक है, यानी कि जिसने पंजाब को जीत लिया उसने इस्लामाबाद की सत्ता पर अपना कब्जा कर लिया। ठीक वैसे ही जैसा कि हम लोग भारतीय राजनीति में कहते हैं कि अगर दिल्ली के सत्ता पे किसी को कब्जा चाहिए तो वह पटना और लखनऊ होते ही जा सकता है, यानी कि यूपी बिहार जिसने जीत लिया वह दिल्ली के सत्ता पर पहुंच जाएगा। ठीक ऐसे ही पंजाब को लेकर के पाकिस्तान में कहा जाता है। मामला समझ में आ रहा है? अब देखिए पंजाब में जो है लगातार विरोध चल रहा है। मैंने खालिस्तान मूवमेंट के बारे में आपको बताया ना कि इस एरिया में खालिस्तान, एक तो खालिस्तान मूवमेंट की बात की जाती है तो पंजाब प्रांत भी पूरा उसमें शामिल किया जाता है। हालांकि जाहिर सी बात है ये कभी होने वाला नहीं है क्योंकि भारत भी उसमें शामिल है, सिर्फ इसकी बात होती तो फिर इनका मामला था, ठीक है, लेकिन भारत शामिल है तो जाहिर सी बात आप जानते हैं कि भारत की मिलिट्री और भारत की जो राजनीतिक स्थिति है वो इतनी स्टेबल है कि जाहिर सी बात है आने वाले समय में कुछ भी इस तरह का करना पॉसिबल ही नहीं है। तो यहाँ पर जो है पाकिस्तान में पंजाब प्रांत के अंदर ही लोगों का असंतोष बढ़ता जा रहा है और लोग स्वतंत्र देश की मांग कर रहे हैं। इसके अलावा सिंध में तो आप देखते ही होंगे, सिंध में लगातार मांग चल रहा है कि हमें स्वतंत्र राष्ट्र कर दीजिए, हमें पाकिस्तान के साथ नहीं रहना है। बलूचिस्तान की स्थिति किसी से छुपा हुआ है नहीं, यहीं से जो पूरी तरह से है ये सी पैक वाला ये रूट निकला है, ये जो पूरा आप देख रहे हैं ये ये सी पैक वाला रूट यहाँ से चीन से निकला है सिंजियांग प्रांत तक। तो यहाँ पर लगातार जो है पूरा बलूचिस्तान पर चीन का प्रभाव बढ़ता जा रहा है और बलूचिस्तान के लोग जो हैं, बलूच लोग जो हैं, उनकी जो अपनी सांस्कृतिक पहचान है वह खत्म होती जा रही है। तो इसका विरोध कर रहे हैं ये लोग और ये कह रहे हैं कि यहाँ से चीन को हटाइए और हमें एक स्वतंत्र राष्ट्र बना दीजिए, ठीक है। ये लगातार यहाँ पर चल रहा है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे पीओके को लेकर के लगातार खबर आते रहता है कि पीओके का दो हिस्सा, ये जो गिलगित बाल्टिस्तान वाला हिस्सा है अभी तो इसी के साथ है यहाँ पर, तो ये गिलगित बाल्टिस्तान के लोग लगातार नारेबाजी करते हुए सड़कों पे आते हैं कि पाकिस्तान की सरकार जो है यहाँ से वापस जाए, और यही हालात जो है पीओके का भी हो रहा है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के अगर आप देखेंगे तो स्थिति यहाँ पर बहुत गंभीर है। इसके अलावा जो खैबर पख्तूनख्वा वाला हिस्सा है ना, उधर पश्चिम वाला स्टेट अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर अफगानिस्तान का दावा है और अफगानिस्तान समर्थित तालिबान जो है यहाँ पर काफी एक्टिव फिर से हो रहा है। आप जानते हैं मलाला यूसुफजई वो इसी क्षेत्र के रहने वाली थी, यहीं पर अटैक किया गया था तालिबान समर्थक लोगों के द्वारा। तो ये एरिया भी अब जो है वहां पर ज्यादा प्रॉब्लम से घिरा हुआ है। तो कुल मिलाकर अगर आप देखें तो पाकिस्तान, इसीलिए इमरान खान ने कहा कि कई टुकड़ों में बटेगा, ये हिस्सा भारत का है, भारत छोड़ेगा नहीं, कभी ना कभी लेगा ही। पंजाब अलग होना चाहता है, सिंध अलग होना चाहता है, बलूचिस्तान अलग होना चाहता है, और इस हिस्से पर खैबर पख्तूनख्वा पे अफगानिस्तान का जो है वह कब्जा करना चाहता है, तालिबान एक्टिव हो रहा है। तो पूरी पाकिस्तान में फिर बच क्या गया? जितने स्टेट हैं उस सब पर कहीं ना कहीं वो स्वतंत्र होना चाहता है या कोई और कब्जा करना चाहता है। तो यही बातें जो है ढाका क्राइसिस के जरिए इमरान खान समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि आगे चलकर के पाकिस्तान की ये स्थिति हो सकती है। आर्थिक संकट की अगर स्थिति आप देखेंगे तो आईएमएफ का प्रोजेक्शन अगर आप देखेंगे पाकिस्तान के लिए 2023 की, तो जरा इस पर आप देखिए कितना चौंकाने वाला ये आंकड़ा है इन्फ्लेशन को लेकर के कि महंगाई किस हिसाब से पाकिस्तान में बढ़ रहा है। परसेंटेज के हिसाब से देखेंगे, एनुअल इन्फ्लेशन को हम देख लेते हैं। देखिए एनुअल इन्फ्लेशन अगर देखेंगे 2023 का, तो यहां पर अक्टूबर 2022 और ये अप्रैल 2023 डब्ल्यू ई ओ हम देखेंगे। अब ये देखिए यहां पर 19.9% था, ये अक्टूबर 2022 का आंकड़ा है। लेकिन आप देखेंगे एक साल बाद, यानी कि एक साल भी नहीं, अप्रैल 2023 है तो एक साल भी ठीक से नहीं पुरता है, और ये 2023 की स्थिति देखेंगे अप्रैल में तो यह बढ़ करके 27.1 पर पहुंच जाता है, परसेंटेज के हिसाब से देख रहे हैं आप, ठीक है। तो इन्फ्लेशन इतना ज्यादा हो चुका है अब वहां पर कि लोगों के पास जो है आटा खाने के लिए खरीदने के पैसे नहीं है, ठीक है, और आटा भी उपलब्ध नहीं है। तो ये बातें यहां पर, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर ये स्थिति है तो वहां पर क्या करना पड़ेगा, इंपोर्ट करना पड़ेगा, और इंपोर्ट के लिए क्या होना चाहिए आपके पास, फॉरेक्स होना चाहिए, है ना, यानी कि विदेशी मुद्रा भंडार होना चाहिए। पाकिस्तान के पास इतना विदेशी मुद्रा भंडार अब उसके पास बच नहीं गया है, तकरीबन 2-3 महीने की सरकार और चल पाएगी, इतना ही कम पैसा है वहां पर, तो बाहर से सामान खरीद नहीं सकते, और बाहर से सामान नहीं खरीदेंगे तो इन्फ्लेशन बढ़ता जाएगा। चलिए बेरोजगारी दर की बात करते हैं। अनएम्प्लॉयमेंट रेट अगर परसेंटेज में देखें तो 6.4 अपने आप में बहुत ज्यादा होता है, और ये आंकड़ा बढ़ करके और 7 पे पहुंच चुका है। तो जाहिर सी बात है युवा बेरोजगार हैं तो वो अलग से एक प्रेशर बनता है किसी भी सत्ता पर, तो यही हो रहा है। ग्रोथ रेट की बात करेंगे अगर आप, तो यहां पर देखिए जहां पर 3.5% हुआ करता था अक्टूबर 2022 में, वो अब केवल 0.5 पे पहुंच चुका है। केवल ये सात आठ महीने में इतना परिवर्तन आ गया है, इतना गिर गया है ये आंकड़ा। और अगर इसके बाद अगर आप देखेंगे करंट अकाउंट बैलेंस की परसेंटेज अगर जीडीपी के हिसाब से निकाल ले, आईएमएफ का प्रोजेक्शन है कि यह जो है अक्टूबर 2022 में भी निगेटिव में था, माइनस टू पॉइंट फाइव था, और उसके बाद अगर आप देखेंगे अप्रैल 2023 में तो ये माइनस टू पॉइंट थ्री पर पहुंच चुका है, लेकिन मतलब मामला लगभग बराबर ही है। तो कुल मिलाकर देखेंगे तो ये आर्थिक संकट की स्थिति वहां पर बनी हुई है। अब यहाँ पर फॉरेक्स को लेकर के अगर बात करेंगे तो फॉरेक्स और इन्फ्लेशन को लेकर के बात करेंगे तो आप देखेंगे ये आंकड़ा जो है लगातार यहाँ पर बढ़ता जा रहा है। पाकिस्तान के लिए बेहद चिंता का विषय होने वाला है। इन्फ्लेशन अगर आप परसेंटेज में देखेंगे तो जैसा मैंने कहा कि ये जनवरी 2024 का आंकड़ा है तो तकरीबन सत्ताईस प्रतिशत के आसपास ये मामला पहुंच जाता है। एक्सचेंज रेट की बात करेंगे, अगर पाकिस्तानी रुपया का डॉलर के अगेंस्ट अगर बात करें तो ये मामला भी जून 2024 तक देखिए ये बढ़ते हुए तकरीबन जो आपको ये नजर आएगा कि यहाँ पर अगर आप ले लें तो तकरीबन तकरीबन ये पहुंच जाएगा 280 के आसपास पहुंच जाएगा। पाकिस्तानी रुपये की बात कर रहा हूँ, तो ये अपने आप में बहुत खराब स्थिति बना हुआ है। अब यहाँ पर पाकिस्तान का विदेशी मुद्रा भंडार जो है, फॉरेक्स जो मैं कह रहा था, वह आठ अरब डॉलर मात्र है। इतने बड़े मुल्क में केवल फॉरेक्स आठ अरब डॉलर हो और उसमें भी उस कंट्री को इंपोर्ट करना पड़ता हो ज़्यादा चीज़ें अपने जनता के लिए, तो आप समझ सकते हैं कि ये दो महीना का ही केवल अब पैसा बचा है पाकिस्तान के पास। इस स्थिति में पाकिस्तान आगे कैसे चल पाएगा, यहाँ से ये संकट हो गया है कि यदि कोई देश उसको लोन ना दे। इसीलिए आपने देखा होगा कि पाकिस्तान के जो अभी नवनिर्वाचित प्रधानमंत्री हैं शहबाज शरीफ, जैसे ही वो प्राइम मिनिस्टर बनते हैं वो सबसे पहले कहाँ जाते हैं? सऊदी अरबिया। प्रधानमंत्री कोई भी पाकिस्तान का बनता है वो अपनी पहली यात्रा पे सऊदी अरबिया जाता ही है, ठीक है। तो ये सऊदी अरबिया गए और सऊदी अरबिया के पास जाकर के फिर से वही चीज़ें कि हमें कुछ लोन दे दीजिए, कुछ पैसा दीजिए, कुछ फंड दे दीजिए, यही इनका चलता रहता है। तो यही चीज़ें यहाँ पर बताने की कोशिश की जा रही है कि इनके पास अब जो है जनवरी 2024 का आंकड़ा देखेंगे तो मामला इनका आठ अरब डॉलर के आसपास बच गया है, तो इनके पास अब जो है मामला बहुत खराब होने वाला है। पाकिस्तान में पाँच महीनों की महंगाई दर अगर आप देखेंगे तो यहीं पर कहा गया है 27.5% के आसपास अनुमानित जो है वह फरवरी 2024 का रहा है, तो मामला यहाँ पर भी बुरा है। पाकिस्तान में अगर आप देखेंगे जरूरी सामानों के दाम देखें आप किस हिसाब से बढ़ रहा है, तो जरा इस स्थिति को देख लीजिए। और यह चीज़ जो है आप यहाँ पर देखिए, ये प्याज की स्थिति आपको बताया गया है और दो जगह से तुलना किया गया है, पेशावर का भी और लाहौर का भी बताया गया है आपको। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एक जगह पे दो सौ रुपये पर किलो मिल रहा है प्याज पेशावर में, और लाहौर की स्थिति देखेंगे तो एक सौ नब्बे रुपये पर किलो लाहौर में मिल रहा है। अगर दूध की बात करेंगे तो एक जगह दो सौ रुपये पर लीटर, दूसरे जगह ढाई सौ रुपये पर लीटर। ये लीटर के हिसाब से आप सोच सकते हैं कि क्या मामला है। चावल की स्थिति देखेंगे तो तकरीबन आपको वो तीन सौ चालीस, तीन सौ पैंतीस।
रुपया पर किलो नजर आएगा। दाल जो है वह भी 320 रुपया पर किलो दोनों जगह बना हुआ है। चिकन के हालात देखेंगे तो वह भी जो है आपको साढ़े चार सौ से ऊपर नजर आएगा दोनों जगह। और चीनी भी देखेंगे तो तकरीबन जो है डेढ़ सौ के आसपास पर किलो नजर आएगा। तो आप समझ सकते हैं कि जरूरी सामान है, इसके बिना तो किसी भी घर का जो है किचन चले ही नहीं, कैसे खाना बनेगा, मतलब एसेंशियल आइटम्स है, इसके बिना तो आप कल्पना ही नहीं कर सकते हैं अपने दिन की। और ये स्थिति वहां पर बना हुआ है। तो जाहिर सी बात है ये जो पूरी सिनेरियो है पाकिस्तान के लिए बहुत चिंता का विषय है। इसके अलावा भी पाकिस्तान के जो मित्र राष्ट्र हुआ करते हैं, जैसे चीन की स्थिति आप ले लीजिए, या फिर आप सऊदी अरबिया की स्थिति ले लीजिए, तुर्की की स्थिति ले लीजिए, इस सब ने पाकिस्तान से पल्ला झाड़ लिया है। अभी हाल ही में जब शहबाज शरीफ सऊदी अरब गए तो वहाँ के प्रिंस क्राउन जो है सलमान के साथ इनकी बातचीत हुई और शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि आप कश्मीर का मुद्दा जो है वो उठाइए कि वहाँ पर जो है जनमत हो, लेकिन इसको लेकर के सलमान ने, वहाँ के क्राउन प्रिंस ने पूरी तरह से इनकार कर दिया और कहा कि नहीं, ये आपका द्विपक्षीय मुद्दा है, इसलिए आप दोनों बातचीत से सुलझाइए, भारत और पाकिस्तान। और यही बात भारत भी कहता रहा है। तो भारत के स्टैंड पर सऊदी अरब के प्रिंस ने अपना स्टैंड रख लिया। तो ये बातें जो, और ये साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया था, अभी पांच दिन पहले की बात है, तो बहुत बेइज्जती हुई पाकिस्तान की। यानी कि जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है वह पाकिस्तान का पूरी तरह से खराब हो गया है, कोई भाव दे नहीं रहा है पूरी दुनिया में। इकोनॉमिक क्राइसिस हो रहा है, एनर्जी शॉर्टेज हो गया है, सिक्योरिटी इशूज वहाँ पर काफ़ी हो गया है, इंटरनेशनल रिलेशन का अगर देखेंगे तो पूरी तरह से चरमरा गया है। अब वहाँ पर जो कॉन्स्टिट्यूशन है उस पर सवाल उठ रहे हैं, जितने भी वहाँ के संस्थाएं हैं उस पर आर्मी का वर्चस्व हो चुका है। तो ये पॉलिटिकल ग्रिड और मिलिट्री ऑपरेशन मिलकर के पूरी पाकिस्तान को एक तरह से फिर से ढाका ट्रेजेडी की ओर ले जाने की कोशिश हो रही है। यही बात इमरान खान ने कहा था। और चूंकि भारत का पड़ोसी है, भारत पाकिस्तान के बिना सच मायने में अगर कहें तो अपने इंटरनल सिक्योरिटी और इंटरनल रिलेशन को आगे बढ़ा भी नहीं पाएगा, इसलिए भारत को भी चौकन्ना रहने की जरूरत है। और आप चूंकि UPSC एस्पिरेंट है तो ऐसे टॉपिक पर आपकी समझ जो है वो बहुत विकसित होनी चाहिए, बिल्कुल डेप्थ नॉलेज आपके पास होनी चाहिए, ताकि कभी इंटरनेशनल रिलेशन सब चीज़ों को लेकर के, इंटरनल सिक्योरिटी को लेकर के एसए में आ जाए प्रश्न या पेपर टू में तो आएगा ही जीएस में, तो आप अच्छे से इसको हैंडल कर सकें। यदि इस पर कोई प्रश्न बनता है तो जैसे कि ढाका ट्रेजेडी अभी चर्चा में आ गया, तो ऐसे शब्द जो जो कि अखबारों में चर्चा में रहते हैं ना, UPSC ऐसे शब्दों पर प्रश्न बनाती है। आपने देखा होगा UPSC के प्रीवियस ईयर के प्रश्न पत्र को वह पूछती है हाल ही में अखबार में चर्चा में रहे ये शब्द ढाका त्रासदी, और फिर उससे प्रश्न बना लिया। तो ऐसे शब्द पे ध्यान देना है। ढाका त्रासदी से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से सही कथन का चयन कीजिए। चार विकल्प दिया गया है। वर्ष 1970-71 में पाकिस्तान के गृहयुद्ध से एक अलग राष्ट्र के रूप में बांग्लादेश के निर्माण को ढाका त्रासदी का परिणाम कहा जाता है। दूसरा, पूर्वी पाकिस्तान के प्रमुख राजनीतिक नेता शेख मुजीबुर रहमान ढाका त्रासदी के नेतृत्वकर्ता थे, ध्यान रखना है। कथन एक और बी यानी कि ए और बी दोनों सही है ऊपर का, और उपर्युक्त में से कोई नहीं सही है। आपको देखना है कि कौन सा सही है। तीन चार विकल्प, चार विकल्प हैं, कोई एक इसमें से सही होगा, ठीक है। अब जो भी सही आंसर हो उसका चयन करके आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। इस पूरे घटनाक्रम पर आप क्या सोचते हैं? क्या आपको भी लगता है कि पाकिस्तान का जो है दिन लदने का समय जल्द ही आ गया है? पाकिस्तान में गृहयुद्ध जल्द हो सकता है? क्राइसिस इतना ज़्यादा पाकिस्तान में होने के चांसेज हैं कि ढाका ट्रेजेडी की ओर वो चला जाए, पाकिस्तान के कई टुकड़े हो सकते हैं। और उस लिहाज से भारत को क्या तैयारी करनी चाहिए, इंडियन आर्मी को किस हिसाब से चौकन्ना रहना चाहिए, इंडियन पॉलिटिक्स को किस हिसाब से आगे फूक फूक करके कदम बढ़ाना चाहिए, इन तमाम मुद्दों पर आपके क्या विचार हैं वह जरूर हमें अवगत कराइए कमेंट बॉक्स के जरिए से। यदि अभी तक संस्कृति आईएएस के चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। ये पूरा पीडीएफ जो है संस्कृति आईएएस के टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आज के लेक्चर में इतना ही रखते हैं, किसी दूसरे लेक्चर में किसी दूसरे मुद्दे के साथ आपसे मुलाकात होगी। अपना बेहद ख्याल रखिए। Thank you.